आउस्विल्लाहिम्ने शेतोह निर्वाजीम बिस्मिल्लाहिर्वाह्मानिर्वाहिम असलाम अलेकूम वेलकम टुलेवल अप इंग्लिश लर्निंग थर्ड एडिशन नियू ओक्सफोर्ड मोडर्न इंग्लिश बुक थ्री बेस्ट अन सिंगल नेशनल करीकुलम 2020 हम सेब्सक्राइम करेंगे जो क्या उडने के बाद हम एक्सराइज को सोल्ष को सोल्ष करना स्पार्ट करेंगे किधेगी सरगर्मियां कंप्रिहेंशन समझ京 करपड़ना जिस health 9 किया है? Answer question है. जैसे कि बचचे reading कम्प्लीट कर चुके हैं तो हम कोशिश करेंगे कि सारे question हम उन से पड़ें कि बचचे इनके क्या अंस देते हैं? अगर इनका अंस देंगे इस तरह हमें आइडिया हो जेगा कि बच्छों को reading की कहा तक समझ आई है और कहा हमें दुबारा उनको explain करने की जुरूरत है इन answer question के notes ready के हैं notes को देख लेते है question number A है जो के first हमारा question है who pushed the glider of the rock कि किस ने glider को दहकेल कर चटान से उतारा rock means चटान किस ने उतारा था जैसे के part 2 में हमने पढ़ा हम बच्चों से question करेंगे कि किस किस ने glider को rock से धकेला था कि क्या कहेंगे sami and his 10 friends कि sami ने और इसके 10 दोस्ते उन सब ने कहा कि push किया और इस तरह glider क्या था rock से off हो गया next question number B है why did the glider tilt to one side कि glider एक तरफ क्यों जुक गया जैसे से कि अभी story में हमने reason पढ़ी थी हम बच्चों से पूछेंगे कि बेटा glider एक तरफ क्यों जुक गया था तो हम इस कांच देंगे because क्यूंके uncle slim lint over and try to catch the end of the broken string क्यूंके वो एक तरफ जुक गये थे ठीक है uncle slim ने क्या हुआ था वो एक तरफ जुक गये और जो string टूटी थी उसे जोडने के उन्होंने पकड़ने की कोशिश की तो उस कोशिश में क्या हुआ उनका वेट एक तरफ को हो गया तो इस तरह क्या हुआ glider क्या हो गया एक तरफ को जुक गया next question number c है what happened क्या हुआ when जब uncle slim catch hold one of the bumbo stick कि जब uncle slim ने बांस की छड़ी को पकड़ा तो क्या हुआ क्या हुआ था तब nothing happened कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि जब उन्होंने उसे पकड़ा उसे left right हार्ट तरफ करने की कोशिश की तो कुछ भी नहीं हुआ तो हम कहेंगे nothing happened कि कुछ भी नहीं हुआ ठीक है इसमें अब हमसे पूछा जा रहा है क्या uncle slim ने अपनी परवास लुट्फ अंदोज हुए बताएं के क्यों did uncle slim enjoy his flight क्या वो अपनी परवास लुट्फ अंदोज हुए say why क्यों ठीक है और इसमें हम बताएंगे के वो क्यों हुए तो हम कहेंगे no नई नी बिलकुल भी वो enjoy नहीं हुए थे ठीक है यहां फिर हम no means इसका दे सकते हैं क्योंकि हमसे two questions पूछा जा रहा है first part का हम no means देंगे यहां फिर हम इसका इस तरह दे सकते है uncle slim did not enjoy his flight ठीक है uncle slim did not enjoy his flight यहां फिर इसका सिर्फ हम no means दे सकते हैं अब हम इसकी reason बताएंगे न why ठीक है two questions पूछे जाएंगे अभी इसकी reason हम क्या बताएंगे because क्योंके he was barely escaped on injury क्या थे जो uncle slim थे वो डरे हुए थे ठीक है उन्होंने enjoy ना किया वो डरे हुए थे कि वो बरी मुश्किल से चोट लगने से महफूज रहे थे इसलिए उन्होंने अपनी flight को enjoy ना किया next question number 1 है what other materials could somey have used to build the glider कि somey ने glider को बनाने के लिए कौन सा मवाद इस्तमाल किया materials जैसे कि हमने lesson number 7 में materials और tools दोनो answer question थीक है question में हमने दोनों का बताया था materials का भी और tools का भी वो ही इसमें same हमान्स करेंगे के बंबो था बंबो थे wood newspaper security string and bright blue color के ये सब चीज़े उसने अपने glider को बनाने के लिए इस्तमाल की next question number F है when did uncle slim शरीक and why के जो uncle slim थे वो क्यों चिलाए at what time two people शरीक और किस वक जो लोग होते हैं वो चींकते हैं ठीक है अब हमसे two questions पूछे जा रहे हैं पहले हम आन्स देंगे uncle slim का फिर हम बताएंगे लोगों का ठीक है हम बताएंगे uncle slim शरीक because या फिर इसका answer because इससे ही start कर सकते है because he was afraid of falling ठीक है कि वो डरे हुए थे कि वो कहीं गिर ना जाए ठीक है क्योंके वो गिरने की खोफ से एकी वज़ा से खोफ ज़ादा थी और उस वज़ा से वो चिला रहे थे next people का पूछा जा रहा है कि लोग कब किन मोको पर चींकते हैं तो हम कहेंगे people shriek when they are afraid कि लोग उस वक चींकते हैं जब वो खोफ ज़दा होते हैं इसी तरह जब अंकल सलीम भी क्या थे डर होए थे तो डर की वज़ा से वो क्या चींक रहे थे ठीक है तो इसी तरह जब अंकल सलीम चींक रहे थे डर की वज़ा से तो यही रीजन है कि लोगों की भी कि जब लोग डरते हैं तो डर की वज़ा से वो क्या करते हैं चींगते हैं नेक्स आंसर क्वेस्टन है जो के स्याको सबाग की तरह होते हैं स्टोरी में इसे लाइन लिए जाती है फिर उसके अकॉर्डिंग आंसर क्वेस्टन किये जाते हैं Oh my goodness, he said to himself, Now what shall I do? अब देखें, यहां पे हमने line पड़ी, सबसे पहले हमसे question पूछा जा रहा है, इसी sentence के according, Who is the speaker? कि यह line किसने बोली हैं? यह line किसने बोली हैं, तो हम कहेंगे Uncle Slim ने बोली हैं, ठीक है? किसने यह line बोली हैं? Uncle Slim ने बोली थी, जब हम reading कर रहे थे, ठीक है? Where was the speaker when this line was spoken? कि जब यह line बोली हैं, तो बोलने वाला कहा था? तो हम कहेंगे on the glider, कि वो glider में था, ठीक है, जब उसने यह line बोली. Next है, what made the speaker say? Oh my goodness, कि speaker को किस चीज़ ने कहने पर मजबूर किया? Oh my goodness का मतलब होता है, Oh my goodness, एसी क्या चीज़ होगी कि speaker यह line बोलने पर मजबूर हुआ, तो हम कहेंगे the breaking of the string, the breaking of the string, इस कांस यहां तक दे सकते हैं, हम कह सकते हैं, the breaking of the string, made the speaker say that, यह भी short answer दे सकते हैं, the breaking of the string, कि जो डोरी के तूटने पर ठीक है, उसने speaker ने यह lines बोली. Next है, what did he do to get out of this trouble? कि इसने इस मुसीबत से निकलने के लिए क्या किया, क्या किया था? He tried, उसने कोशिश की to catch वो पकड़े, hold off the broken string, so that he meant it. ठीक है, इसने तूटी हुई डोरी को पकड़ने की कोशिश की, ताकि वो इसकी मरमत कर सके, फिर हम खुद से, बच्चों से question कर सकते हैं, क्या uncle Slim उस डोरी को पकड़ पाया था, बिल्कुल भी नहीं, अभी हमने question पड़ा, क्या हुआ, उनका weight क्या हुआ, एक तरफ ही हो गय तो क्या होगा, गलाइडर इस तरह नीचे जमीर पर गिरना शुरू हो गया, working with words, लफजों के साथ काम करना, यहां पे देखते हैं, कहा जा रहा है, what are these, कि यह क्या है, some may have to correct answer something that, यहां पे जैसे reader होते हैं, पहलियां, उसी तरह ही पूछा जाता है, पहली की तरह, हम कोशि इसके इलावा, हम बच्चों से इसकी और मज़ीद प्रैक्टिस करवाएं, यहां पे देखे सबसे पूछा गया, keeps us warm at night, ऐसी कौन सी चीज़ है, जो हमें रात को गरम रखते हैं, तो हम क्या कहेंगे, blanket, मतलब कमबल, we can see ourselves in, ऐसी कौन सी चीज़ है, जिसमें हम पुद को द नाइफ, ठीक है, चीज़ों को कट करने के लिए हम नाइफ यूज करते हैं, we are on our head, scabby, our head भी, दोनों चीज़े हम अपने सर पर पहनते हैं, we eat off plate and ball, ठीक है, इन दोनों का यह बताया जाएगा, यहां पे क्या है, चैलिंग, चैलिंग में क्वेस्टन है, when did uncle slim's face go white and why, के uncle अंकर slim का चेहरा कब सफेद पार गया और क्यूं, हम बच्चों से question करेंगे, बेटा हमें challenge मिला है, का अंकर slim का चेहरा white हो गया और क्या वज़ा थी उसकी, तो इसकांस हम देंगे, when jab glider was flying high in the air, कि jab glider हवा में बुलंदी पर उर रहा था, ठीक है, his face went white और इनका face सफेद हो गया, because, क्यूंकि he was afraid of falling, कि उनको ये था कि अब मैंने गिर जाना है, और गिरने की वज़ा से, उस खोफ की वज़ा से, उनका faith चेहरा हो गया, learning about language, जबान के बारे में सीखना, इसमें जबान के बारे में कहा जा रहा है, add not to the following sentences, अब हमने क्या करना है, हमें affirmative, simple sentence दिए उसमें हमने not लगाना है, ठीक है, जो कि हमें नीचे verb दिए गई है, उनको change करना है, जैसे कि सबसे पहले हमें example दी गई है, uncle slim kept quiet, ठीक है, second form यूज की गई है, ये past sentence है, तो past sentence को जब negative में हम change करते हैं, तो helping verb जो हमारा उतर did not में आ जाता है, तो हम कहेंगे uncle slim did not keep quiet, और did not क के साथ हम first form यूज करते हैं, तो हम कहेंगे uncle slim did not keep quiet, uncle slim landed on a tree, uncle slim did not land on a tree, ठीक है, next time uncle slim was very happy, तो हम यहाँ पी इस कान से देंगे, uncle slim was not very happy, ठीक है, was not आजेगा, यहाँ पे और उपर did not और यहाँ पे भी did not आजेगा, next time our conjections is a word that joins together words or phrases, ठीक है, ऐसे, ऐसे अलफाज, यहाँ ऐसे लफ्स, जो कि क्या करें, दो लफ्सों को आपस में जोड़ दें, दो phrases को आपस में जोड़ दें, उसे हम क्या कहते हैं, conjunction कहते हैं, मतलब connection से यह word निकला ना, connection मतलब जोड़ देना, जैसे black and white, तो end इसमें क्या होगा, conjunction होगा, मतलब दो उसने जोड़ दिया ना black and white को तो यह क्या है यहां पे end यहां पे नीचे कुछ examples दिये गी है इनको कहा गया feeling the blank के complete करें help box यहां पे दिया गया है the man was young and smart ठीक है he was old but he was strong he was shouting because he was angry he was hungry for he had eaten nothing he knew that I was coming इसी दर मज़ीद बच्चों की internet से worksheet वगारा ready करके इनको मज़ीद इस तरह इसकी practice करवाई जा सकती है next है using adjectives to compare things adjectives basically क्या होती है इसमें shift होती है adjectives के उपर बचों का concept clear करवाने के लिए मेरे channel पर playlist में इसकी अलग से video upload कीगी है ताके बचों का concept clear हो सके आप उसे जरूर watch कीजेगा वातना करना ठीक है यहां पर देखें dark, darker ठीक है dark as simple है तो यहां पर darker के compare किया जा रहा है big, bigger यहां पर short, shorter ठीक है यहां पर इनका बताया जा रहा है इसी तरह यहां पर help box दिया गया है इन words को use करते हैं हम filling the blank को complete करेंगे he is dash than I am prettier he is dash than his son taller ठीक है यहां पर prettier और यहां पर taller use होगा this torch is brighter than yours इसका comparison किया जा रहा है यहां पर brighter लिख देंगे his house is smaller than mine a bag is cheaper than a यहां पर suitcase ठीक है यहां पर देखें listening and speaking है सुनना और बोलना जिसमें बचे क्या करते हैं सुन के और बोल के क्या करते हैं है इसके answer question करते हैं यहां पर contractions है जिसे हम short form में लिखते हैं जैसे I or am proper लिखा गया लेकिन इसके जो short form को हम क्या करते हैं contractions कहते हैं जिसे हम इस तरह लिखेंगे am ठीक है she इस खेंगे autop acres को हम क्या कहते हैं contractions कहते हैं यहां पर कुछ examples दिए गई हैं और इसी तरह नीचे भी कुछ examples दिए गई हैं इनका कहा जा रहा है कि इन्हें इसकी speaking में practice की जाए और इसके उपर फिर क्या किया जाए sentence making की जाए इसके notes ready के गई हैं उनको देख लेते हैं यहां पर देखें जो के सबसे first word है यहां पर I am को लिखा गया I am जो इससे हम speaking करेंगे I am going to school what's what's your name they are they are playing cricket he is singing a song she is reading a book we are को हम कहेंगे we are we are we are swimming next word है can't I can't sing ठीक है इसका मतलब cannot होता है इसे हम इस तरह बोलेंगे that's that's my brother it's it's a good book you've you've को हम बनाएंगे you've made a mistake next है composition जिसे हम कहते हैं तहरीर यहां पर would you like to go up in a flying machine यहां पर कहा जा रहा है कि आप किसी उड़ने वाली मशीन में बैठना पसंद करेंगे is it safe क्या यह महफूस होगा discuss and write two paragraphs using the framework below यहां पर कहा जा रहा है सोल करने से पहले मैं यह कहूंगे मेरे चैनल को subscribe like share ज़रूर कीजे ताकि हरने आने वाली वीडियो की notification आपको time से मिल सके यहां पर है I would like to go up in a flying machine कि मैं किसी उड़ने वाली मशीन में बैठ कर उना पसंद करूंगी यहां करूंगा if अगर it is built solidity and tested carefully अगर इसे मुझबूत तरीके से बढ़ी हो यहां इसे अच्छे तरीके से अजमाईश से गुजारा हो इसी सुरत पर मैं इस पर बैठना पसंद करूंगी I have already wanted to play fly इसी तरह मैं खुद चाहती हूँ कि मैं मतलब मेरी खौईश हमेशा उड़ने की people लोग fly उड़ते हैं in planes कि जो लोग हैं वो कि हवाई जहासों में उड़ते हैं बट मगर I want मैं चाहती हूँ to do it कि मैं इसे करूं alone अकेले मगर ये मैं काम अकेले करना चाहती हूँ एक उड़ने वाली मशीन can make my wish ये जो मेरी खौईश है इसे बना सकती है come true इसे सच में हकीकत में मतलब बना सकती है इसे पूरा कर सकती है इसी तरह एक उड़ने वाली मशीन मेरी खौईश पूरी कर सकती है इसी तरह ये एक पैराग्राफ हो गया इसी तरह second paragraph है बट मगर the flying machine should be safe to fly कि इसी तरह उड़ने वाली मशीन को उड़ने के हवाले से महفوظ होना चाहिए it should be made of proper materials इसी तरह एक उनने मतलब एक अच्छे दुरुस्त मवासे बनाई गई हो it should be carefully tested to find out if this is any problem with it कि इसी अच्छी तरह बनाया गया हो और इसी तरह इसे अजमाई से गुजारा गया हो कि इसे पता चल सके इसमें कोई मसला है या फिर नहीं only सिर्फ then I would like to use it फिर ही मैं इसे इसे इस्तमाल करना पसंद करूँगी इसी तरह इसके उपर टू परग्राफ राइट किये गई है sentence making की गई है बची इसमें अपने according कुछ भी material और मजीद line से sentences add कर सकते हैं इसी के साथ आज हमारा unit number 8 की exercise complete हुई मेरे चैनल को subscribe like share जरूर कीजिए ताकि हर ने आने वाली वीडियोज को notification आपको time से मिल सके thank you for watching